Good morning, good evening, good afternoon, जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं। मेरा नाम anuj kumar singh और सेमेस्टर वन के बच्चे मुझे नहीं जानते हों शायद, लेकिन आपके सीनियर सेमेस्टर फाइव, सेमेस्टर थ्री या सेकेंड ईयर, फाइनल ईयर कह लो, डेफिनेटली किसी ना किसी वे में मुझे देखा होगा, सुना होगा, जानते होंगे। तो काफ़ी टाइम से ट्वेल्थ का कोविड ड्यूरेशन में बच्चों की स्टडी अच्छे से नहीं हुई, उसके बाद एडमिशन पूरा साल भर उनको इधर उधर जाना पड़ा, कभी सीयूटी हो जाता है, कभी रिजल्ट उसका टाइम पे नहीं आया। तो ये सारे जितने भी आप लोगों के साथ प्रॉब्लम आपने फेस किया है, ये छोटी-मोटी प्रॉब्लम नहीं है। देखा जाए तो हमारे साथ एक सस्पेंस बना के रखा गया, और आज जब हमने एडमिशन ले लिया है, चाहे रेगुलर में, चाहे एनसी वेब में, चाहे एसओएल में, बच्चा प्रोग्राम का हो चाहे ऑनर्स का, बहुत बच्चे देखिए रेगुलर कॉलेज के बच्चों को तो थोड़ा बहुत आइडिया हो भी जाता है, एनसी वेब के बच्चों को भी थोड़ा बहुत आइडिया हो जाता है कि कब और क्या क्या होने वाला है। एसओएल के बच्चों को बिल्कुल कुछ नहीं पता होता, वो अवेयर ही नहीं होते कि कॉलेज में क्या है। हमारे माइंड में एक परसेप्शन बना हुआ है, कॉलेज का मतलब एक ऐसी लाइफ जो कि कॉलेज में जाएँगे, जो कि हमने मूवी वगैरह में भी देखा हुआ है। ऐसा एक परसेप्शन बन जाता है कि कुछ ऐसा होगा, कॉलेज में हम आजाद हो गए। लेकिन प्यारे बच्चों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने काफी सारे बच्चों से बातें की हैं, अब बच्चों को सेमेस्टर का मतलब भी नहीं पता अभी, और उनके ठीक डेढ़ महीने बाद एग्जाम है। मैंने बच्चों से बोला कि आप बताइए किस सेम में हैं, तो बच्चों का जवाब आप सुन के हैरान हो जाएँगे। उन्होंने कहा सर मेरे पास जियो की सिम है। मैंने पूछा बच्चों से कि आपका सेमेस्टर कौन सा है? बच्चों ने बोला हमें नहीं पता सेमेस्टर क्या होता है, अभी हमने कॉलेज में एडमिशन लिया है।
बच्चों से मैंने पूछा क्या आप क्लासेस वगैरह ले रहे हैं सेमेस्टर वन की? उन्होंने कहा क्या आप कहां से बोल रहे हो, मेरी किताब कब मिलेगी? मैंने बच्चों से पूछा स्टडी स्टार्ट कर दिया है क्या आपने? तो बच्चों का जवाब आया सर अभी कोई एसएमएस नहीं आया, अभी डीयू से किसी का कॉल नहीं आया। यानी जो सेमेस्टर वन के बच्चे हैं अभी भी वो इस उम्मीद में है कि ट्वेल्थ क्लास में जैसे हमारे साथ ट्रीट किया गया था वही होने वाला है। ट्वेल्थ क्लास के अंदर अगर हम स्कूल में एब्सेंट हो जाते थे तो घर पे फोन करके बुला लिया जाता था। ट्वेल्थ क्लास के अंदर अगर हम तीन से चार दिन नहीं जाते थे, प्रोजेक्ट नहीं जमा करते थे, तो घर पे कॉल आ जाता था, टीचर भी घर पे आ जाते थे कई बार। लेकिन सर कॉलेज में ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपके डेढ़ महीने बाद एग्जाम है और डेढ़ महीने बाद जो आपका फैब फिफ्टीन फैब से डीयू ने अनाउंसमेंट डाल दिया है, फिफ्टीन फैब से आपके एग्जाम है। आपको पता चले या ना पता चले, दिल्ली यूनिवर्सिटी को अपना एग्जाम लेना है, वो अपना अपने अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं, आप अभी अवेयर नहीं हैं। और मैं आप सभी बच्चों को ये मैं बता दूं, b.com यानी ग्रेजुएशन के अंदर अगर आपके पचास परसेंट मार्क्स नहीं आते हैं तो आपका उसका वैल्यू नहीं है। आपको रियलाइज होगा यार मैंने क्या मिस्टेक कर दिया। सर पचास परसेंट नंबर लाके क्या करना है, क्योंकि b.com के बाद भी आपको एक और स्टडी आगे करनी पड़ेगी जॉब के लिए। सर वो कौन सी स्टडी करेंगे सर? आपको एमबीए करना है मिनिमम रिक्वायरमेंट फिफ्टी परसेंट, बीएड करना है मिनिमम रिक्वायरमेंट फिफ्टी परसेंट, आपको एमकॉम करना है वहां भी रिक्वायरमेंट फिफ्टी परसेंट, C A, C A, C A, C S या सी डब्ल्यू ए करना है वहां भी रिक्वायरमेंट फिफ्टी परसेंट, एल एल बी करना है वहां भी रिक्वायरमेंट फिफ्टी परसेंट, यानी जितने भी मेजर कोर्सेस है वहां फिफ्टी परसेंट चाहिए। सर डीयू के तो बहुत सारे रूल एंड रेगुलेशन से आप बिल्कुल अनजान हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी का कुछ मैं अगर रूल आपको बताऊं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी कहता है कि आपका सेवेंटी फाइव का अगर एग्जाम है तो इसमें से आपके फोर्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, और दैट इज आपके फोर्टी परसेंट का मतलब आपके तीस नंबर आने चाहिए सेवेंटी फाइव में से। सर अगर वहां पे आपके आते हैं ना थर्टी नाइन नंबर, ट्वेंटी नाइन मार्क्स भी आते हैं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी कहता है सर अगर ट्वेंटी नाइन मार्क्स आए तो हम मान लेंगे जीरो, आपको जीरो मार्क्स दिया जाएगा वहां पे और आपको उस पेपर में रोक दिया जाएगा।
यानी सर आपको पढ़ना पड़ेगा। मैं उन सभी सीनियर से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं जो इस वीडियो को देखेंगे, शेयर करिए उन बच्चों को, बताइए जो सेमेस्टर वन में है वो कितनी बुरी हालात में फंस जाएंगे। इस पेन को वो बच्चे नहीं समझ रहे अभी, लेकिन जो सेमेस्टर फाइव के अंदर बच्चे हैं या जो सेमेस्टर थ्री में तो अभी आए हैं, उनके पेन को समझिए सर। दिल्ली यूनिवर्सिटी ने किस तरीके से आपको सीधा एग्जाम का डेट दिया, एग्जाम को डेट देने के बाद आप पेपर एग्जाम देने गए, तैयारी हुई चलिए यार देना है। बहुत सारे बच्चों को तो पता ही नहीं चला था कि एग्जाम भी है। बहुत सारे बच्चे आते हैं सर हमें तो पता ही नहीं है एग्जाम है, क्योंकि स्टूडेंट जो है सेमेस्टर वन के अंदर b.com में जब जाता है कुछ जॉब कर रहा है सर, घर की ऐसी परिस्थिति है कि उसे मतलब ही नहीं है, वो सोच रहे हैं कि कॉलेज से कुछ आएगा तो जाएंगे। नहीं पता चलता सर कि उनके एग्जाम है, नहीं पता चलता है बहुत सारी चीजों का। तो मैं सभी सेमेस्टर वन वाले बच्चों को बोलना चाहूंगा कि आपका सेमेस्टर वन का एग्जाम पूरे सात पेपर हैं, सात एग्जाम हैं। अगर मैं बात करूं आपके सीनियर की, तो आपके सीनियर जितने भी हैं उनको ये पेन पता है। वो उनके पास तो चार एग्जाम थे सर, उनके पास तो कितने एग्जाम थे? चार एग्जाम थे। चार एग्जाम को उन्होंने कैसे कैसे किया है वो जानते हैं। आपके पास तो सात एग्जाम है। तो बड़ी सीधी सी बात है, सेमेस्टर वन के बच्चों को अवेयर करिए। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी बनती है सर, मेरी बनती है सर। आपके ब्रदर सिस्टर को बताइए कि ऐसा चलता है डीयू में, क्योंकि हमें लाइफ में दूसरे की गलती से सीख लें तो ज्यादा हमें हमारा समय बच जाएगा। अगर हम अपनी गलतियों से सीखने लगेंगे ना तो उम्र कम पड़ जाएगी सर। आपके सीनियर अगर बता रहे हैं कि ऐसे करना है तो आप उनकी बात को मानिए, वो आपके भले के लिए बोल रहे हैं, उन्होंने उस पेन को समझा है, वो टेंशन लिया है। एग्जाम के टाइम पे पता नहीं चल रहा, पूरी पूरी रात पढ़ रहे हैं, कल एग्जाम में लिखना क्या है यार समझ में नहीं आ रहा। तो इसके अंदर बस मुझे यही बताना था। सेवन एग्जाम है आपके जो फेब में होंगे। डीयू ने अभी तक सिलेबस भी रिवील कर दिया है, लेकिन कहाँ किया है बच्चों को नहीं पता। मैंने तो बताने की पूरी कोशिश की है। जो बच्चा जहां भी पढ़ रहा है, तीन सब्जेक्ट कोर सब्जेक्ट है, एफए financial accounting, आपका बिजनेस लॉ और आपका एक business organisation management. Sir accounts तो पढ़ना पड़ेगा। बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होंगे जिन्होंने अकाउंट्स ना तो इलेवेंथ में पढ़ा ना तो ट्वेल्थ में पढ़ा।
मेरी पूरी कोशिश है कि बच्चों को ज़ीरो लेवल से कराया जाए, पूरा स्टार्टिंग से करा रहे कराया जाए। आप जहां मर्जी पढ़िए सर, फर्क नहीं पड़ता। फर्क तो ये पड़ेगा कि आप पढ़िए तो सही। डोंट वेट कि कोई हमें और बताएगा। मैंने अपनी क्लासेस स्टार्ट कर दिया, मुझे इतनी टेंशन है कि मैं सोच रहा हूँ यार इन बच्चों के साथ जब पता चलेगा कि अब एग्ज़ाम है और तैयारी नहीं है, तो लास्ट टाइम पे मेरे पास बच्चे आते हैं, सर दस दिन में कुछ पास होने का बता दीजिए। मुझे बड़ा दुख होता है इस बात का। मुझे मजबूरन वो रास्ता बच्चों को बताना पड़ता है कि साल बच जाए, नहीं तो मेरा ऑब्जेक्टिव एक ही रहता है सर कि अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो डिटेल स्टडी करें। ऐसा नहीं कि एक पार्ट हमने पढ़ लिया नहीं पढ़ा। दस दिन पहले आएंगे तो मैं पास करवा दूंगा डेफिनेटली, मैं बोल दूंगा ये ये चैप्टर करिए, ऐसे ऐसे करिए, मैं कुछ ना कुछ प्लान बना दूंगा, लेकिन लाइफ में मजा नहीं आएगा आपको। आपको आज तो इस दुख से बच के निकल जाओगे शॉर्ट टर्म में, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये बहुत ज़्यादा दिक्कत देने वाला है आपको। तो बड़ी सीधी सी बात है सर, सभी सीनियर से रिक्वेस्ट है, और जो सेमेस्टर वन में गए हैं उनसे भी कहना चाहूँगा कि स्टडी स्टार्ट कर दीजिए। मैंने तो पढ़ाना स्टार्ट कर दिया है, आप भी पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। बस यही बातें आपसे करनी थी, और मुझे उम्मीद है कि आप सभी इस बात को समझेंगे, सोचेंगे। जितना भी हो सकता है सेमेस्टर वन के लिए मैं करूंगा। मैं यूट्यूब पे सारी क्लासेस फ्री डालूंगा, और ऑलरेडी बच्चे जानते हैं सीनियर के भाई यूट्यूब पे क्लासेस मैं लेता हूं, और मैं एप्लीकेशन पे भी पेड क्लासेस लेता हूं, लेकिन मेरी फीस भी सर इतनी नहीं होती। सिक्स सेवन हंड्रेड में पूरा कोर्स मैं करवा देता हूं बच्चों को। इसके पीछे रीजन है सर कि मैं नहीं जानता किसके लिए सिक्स हंड्रेड बहुत बड़ा अमाउंट है, और मैं नहीं जानता सिक्स हंड्रेड किसके लिए कम अमाउंट है, या सेवन हंड्रेड किसके लिए ज़्यादा है, सेवन हंड्रेड कम है। सर कुछ बच्चे तो ऐसे भी हैं जिनके लिए दस रुपये भी बहुत मायने रखता है, और कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनके लिए दस हज़ार भी मायने नहीं रखता।
किसी बच्चे को किसी तरीके की दिक्कत है, डेफिनेटली नीचे नंबर मैं डालूंगा, आप बात करिए, मैं आपकी हेल्प करूंगा, मैं आपके लिए स्टैंड रहूंगा। मेरा एक ही मिशन है कि जिस चीज को कॉलेज को हम मानते हैं ना कि जस्ट कॉलेज, मुझे ये नहीं मतलब कि बच्चा और किस फील्ड में क्या है, मैं कॉलेज की जिम्मेदारी जानता हूं। और कॉलेज के अंदर आप ऐसे पढ़ के निकले ना कि आगे जो भी आप प्रोफेशनल कोर्सेज में जाएं या जो भी साथ के साथ कर रहे हो, आपको उसमें हेल्प मिले। और ये आप समझो, ग्रेजुएशन छोटी चीज नहीं है, बहुत बड़ी चीज है अगर आप अच्छे से पढ़ो तो। लास्ट टाइम पे तो पढ़ के कोई भी निकाल देता है, वो काम ना हो। मैं आज भी जानता हूं अगर आप ग्रेजुएट हो, मैं बोलूं एस एच ओ को एक लेटर लिख दो, मेरा मोबाइल फोन खो गया है, सर बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो नहीं लिख पाएंगे। आप ग्रेजुएट हो जाते हो और आपके छोटे भाई बहन हैं, उनको बोला जाता है कि इलेवेंथ क्लास में उनकी कुछ हेल्प कर दो एग्जाम के टाइम पे, सर नहीं कर पाते। ट्वेल्थ में उनकी हेल्प कर दो, नहीं कर पाते। हम बचते हैं, बचते किससे हैं सर? क्योंकि आपने इलेवेंथ ट्वेल्थ में पढ़ा, कॉलेज में ठीक से नहीं पढ़ा, आपको खुद नहीं पता, तो आप शर्म के मारे बचते हो कि अपने आप कर ले, मेरे पास टाइम नहीं है। मैं ये नहीं चाहता आप ग्रेजुएट बनो तो आपको रियल ग्रेजुएट बनना है, यानी आपसे जूनियर एक सवाल पूछे ना तो उसको दस तरीके से आप आंसर दे पाओ, तभी आपकी वो भी रिस्पेक्ट करेंगे और आपके नक्शे कदम पे चलेंगे कि वो सर ऐसा थे, उन्होंने मुझे सीनियर ने एडवाइस किया। तो सर अगर आप सीनियर हैं ना तो आप एक इंस्पिरेशन है अपने जूनियर का, तो उसके हिसाब से लीजिए। बस आपसे इतना ही कहूंगा, don't waste your time. Time अपने हिसाब से चलेगा, आपको टाइम के साथ तालमेल बनाना होगा। Thank you so much. ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक ये वीडियो शेयर करिए और जितने बच्चों की हेल्प हो पाए सेमेस्टर वन का, मेरा कहना यही है सर, टाइम बर्बाद ना हो उनका, कम टाइम बचा, उन बेचारों को ये भी नहीं पता कि उनके एग्जाम फेब के अंदर है और सात एग्जाम होंगे। कुछ बच्चे तो ये भी मान रहे हैं कि सर जो एडिशनल है उसमें पास होना ना पास होना मर्जी है, ऐसा भी बच्चे सोच रहे हैं। Thank you so much, ज़्यादा मैंने आपका वक्त लिया, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका, अपने दोस्तों का, अपने फ्रेंड का, अपने ब्रदर का, अपने सिस्टर का, अपने जूनियर का आप हेल्प करें। Thank you so much.